साथियों, शहरीकरण आज के दौर की सच्चाई है। आज पूरे विश्व में शहरी क्षेत्रों की संख्या बढ़ रही है। भारत भी इस वैश्विक बदलाव का अपवाद नहीं है। लेकिन कई दशकों से हमारी एक मानसिकता बन गई थी, हमने ये मान लिया था जैसे कि शहरीकरण खुद में एक बहुत बड़ी समस्या है, एक बहुत बड़ी बाधा है। लेकिन मेरा सोचना कुछ अलग है। अगर समस्या लगती है तो उसमें अवसर भी उपलब्ध है। बाबा साहब आंबेडकर ने तो उस दौर में ही इस सच्चाई को समझ लिया था और वो शहरीकरण के बड़े समर्थक थे। उन्होंने शहरीकरण को समस्या नहीं माना। उन्होंने ऐसे शहरों की कल्पना की थी जहां गरीब से गरीब व्यक्ति को भी अवसर मिले, जीवन को बेहतर करने के रास्ते उनके लिए खुले। आज आवश्यक है कि हमारे शहरों में संभावनाएं हो, समृद्धि हो, सम्मान हो, सुरक्षा हो, सशक्त समाज हो और आधुनिक सुविधाएं भी हो। यानी कि शहर ऐसे हो जहां सभी को, खासकर हमारे युवाओं को आगे बढ़ने के लिए नई और असीम संभावनाएं मिले। शहर ऐसे हो जहां हर परिवार समृद्धि के साथ, सुख के साथ जीवन जी सके। शहर ऐसे हो जहां हर किसी को, गरीब को, दलित को, पिछड़े को, महिलाओं को सम्मानपूर्ण जीवन मिले। जहां सुरक्षा हो, कानून का राज हो, जहां समाज, समाज का हर वर्ग एक साथ मिलजुल करके रह सके। और शहर ऐसे हो जहां आधुनिक सुविधाएं हो, आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर हो। यही तो ईज ऑफ लिविंग है, यही देश का सपना है। इसी दिशा में देश आगे बढ़ रहा है। और साथियों, आज हम देश में एक नया शहरीकरण देख रहे हैं। जो शहर पहले देश के नक्शे पर एक तरह से थे, या नहीं थे, वो आज अपनी उपस्थिति दर्ज भी करा रहे हैं और महसूस भी करा रहे हैं। इन शहरों के हमारे युवा जो बड़े-बड़े स्कूलों में, कॉलेजों में नहीं पढ़े हैं, जो बहुत अमीर परिवारों में से नहीं है, वो आज कमाल कर रहे हैं, सफलता के नए आयाम गढ़ रहे हैं। कुछ साल पहले तक शहरीकरण का अर्थ होता था कुछ बड़े शहरों को चमक दमक से भर दो, कुछ गिने चुने शहरों में एक दो क्षेत्रों में विकास कर दो। लेकिन अब ये सोच, ये तरीका बदल रहा है और Bihar के लोग भारत के इस नए शहरीकरण में अपना भरपूर योगदान दे रहे हैं।